हेलो दोस्तों, welcome back to the channel again. आज की इस वीडियो में डिस्कस करने वाले एनएमडीसी की तरफ से अपडेट है और यहाँ पे Final Year Eligible है, सैलरी बहुत बढ़िया है। अगर आप एलिजिबल हो तो वीडियो को एंड तक जरूर से देखना, सब कुछ डिटेल में बताऊंगा आपको, eligibility criteria सबसे पहले बता दूंगा। और अगर पहली बार आप इस चैनल पर आ रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर से प्रेस करना, अगर आपको इसी तरीके के videos, career guidance and job updates के रिलेटेड नोटिफिकेशंस भी मिल जाएंगे। सो, इसी के साथ आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले लाइक का बटन प्रेस कर देना और अपने दोस्तों के साथ ये वीडियो जरूर से शेयर करना, उनको भी यहाँ पे पता चलेगा नोटिफिकेशन के बारे में और जॉब अपडेट के बारे में, और वो एलिजिबल होंगे तो उनकी हेल्प हो जाएगी। और लाइक का बटन जरूर से प्रेस कर देना। यहाँ पे अगर देखें तो एनएमडीसी की तरफ से ये जो अपडेट है ये एक पब्लिक सेक्टर है, पीएसयू है। और अगर हम बात करें कौन सी कौन सी ब्रांच यहाँ पे अप्लाई कर सकती है, तो अगर आपने इलेक्ट्रिकल से इंजीनियरिंग की है, मटीरियल मैनेजमेंट से किया है, मैकेनिकल से किया है, माइनिंग से किया हुआ है, तो आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। और यहाँ पे मटेरियल्स मैनेजमेंट में इलेक्ट्रिकल, माइनिंग एंड मैकेनिकल वाले अप्लाई कर सकते हैं। तो अगर हम कुल मिलाकर बात करें तो मैकेनिकल, माइनिंग, इलेक्ट्रिकल, इलेक्ट्रॉनिक्स हो गया, फिर पावर इलेक्ट्रॉनिक्स हो गया, मैकेनिकल में प्रोडक्शन हो गया, माइनिंग मशीनरी हो गया, फिर यहाँ पे मैकेनिकल एंड ऑटोमेशन हो गया, ये वाली ब्रांचेस अप्लाई कर सकती है। और अगर आप अपने Final Year में हो, 2021 में पास आउट होने वाले हो, तो आप भी यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। तो आप वीडियो को एंड तक देखना। अब यहाँ पे आपके साथ कुछ शेयर करना चाहूंगा। अगर आप gate 2022 की तैयारी कर रहे हो तो आपके लिए यहाँ पे वेल अकेडमी पे हमने मैकेनिकल का फुल फ्लेज कोर्स लॉन्च कर दिया है, जिसके अंदर आपको यहाँ पे video lectures, e books and यहाँ पे टेस्ट सीरीज भी मिल जाएगी। और ये सारी चीजें, पूरा कोर्स 25,000 का है, लेकिन, लेकिन 2 दिन की ऑफर रखी है और 8,000 में ये पूरा कोर्स आपको मिल जाएगा। और डिस्क्रिप्शन में मैं आपको लिंक प्रोवाइड कर दूंगा। अगर आप एनरोल करना चाहते हो, मैकेनिकल ब्रांच से बिलोंग करते हो, तो आपको एनरोल करना चाहिए, क्योंकि ये सारी चीजें तो प्रोवाइड कर ही रहे, लेकिन साथ ही साथ आपको डेडिकेटेड डाउट सपोर्ट भी मिल जाएगा। तो वो सारी चीजें आपको इसके अंदर मिल जाएगी। और यहाँ पे ये पूरा फुल फ्लेज कोर्स है जिसके अंदर aptitude, reasoning and core mechanical के सब्जेक्ट्स भी इंक्लूडेड है। सो, 2 दिन की ऑफर है, अगर आप एनरोल करना चाहते हो तो जल्दी से कर लो। और ये ऑफर बाद में इसका रेट 25,000 हो जाएगा, सो लिमिटेड टाइम के लिए है। नाउ यहाँ पे अगर बात करें तो gate की बात इसीलिए मैंने की क्योंकि इस नोटिफिकेशन में भी gate 2021 इन्होंने मांगा हुआ है। तो काफी सारे पीएसयूज अभी आ रहे हैं और 2021 के बेसिस पे recruitment कर रहे हैं और सेम हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं 2022 के लिए। सो, अगर आप gate देते हो तो काफी सारे बेनिफिट्स आपको मिल जाएंगे। जेआरएफ की वैकेंसीज तो आती है, लेकिन ऐसी परमानेंट वैकेंसीज भी आती रहती है। तो gate 2021 का इन्होंने रिजल्ट मांगा हुआ है और वो आपके पास होना चाहिए। उसके साथ साथ अगर हम बात करते हैं तो डिग्री के अंदर आपके मार्क्स जो है 60% मिनिमम इन्होंने कह दिए वो आपके होने चाहिए। नाउ बाकी चीजें बात करें, जैसे कि यहाँ पे पेपर कोड, तो भाई इलेक्ट्रिकल के अंदर paper code double E, mechanical के अंदर एम ई और माइनिंग के अंदर एम एन और मटेरियल मैनेजमेंट में ई ई, एम ई और एम एन। सो ये जो स्क्रीनशॉट है वो ये बताता है कि आपने पढ़ाई कोई भी ब्रांच से की हो, लेकिन पेपर कोड आपका गेट का ये होना चाहिए कि कंपलसरी है। और ब्रांचेस कौन सी कौन सी है वो इन्होंने एक ही साथ बता दी है, ठीक है। एलिजिबल ब्रांचेस आप ऐसा बोल सकते हो। नंबर ऑफ पोस्ट की बात कर लेते हैं। नंबर ऑफ पोस्ट यहाँ पे 67 पोस्ट है सब मिला के, इसका भी स्क्रीनशॉट आपको यहाँ पे मिल जाएगा। कैटेगरी वाइज क्या क्या कितनी नंबर ऑफ वैकेंसीज है वो भी चीजें इन्होंने बता दी है। ना एक और चीज वेरी इंपॉर्टेंट पार्ट, अगर आपका रैंक 500 के अंदर है तभी आप अप्लाई कीजिए, बिकॉज यहाँ पे जो है फीस इन्होंने रखी हुई है 500 रुपीज आपको फीस पे करनी पड़ेगी और ये काफी ज्यादा है मेरे हिसाब से। अगर ऐसे ही होता तो मैं जरूर कहता कि ट्राई कर लो, लेकिन यहाँ पे ऐसे ही नहीं है, आपको फीस पे करनी पड़ेगी। वैसे ये जो एप्लीकेशन है फर्स्ट मार्च से शुरू हो चुका है और ये जो इसकी लास्ट डेट है ट्वेंटी फर्स्ट मार्च है। तो अगर आप अप्लाई करना चाहते हो तो एक सजेशन है, आप रिजल्ट गेट का आने दो, रिजल्ट आ जाए या फिर आपका रिस्पॉन्स शीट तो हो चुकी है अनाउंस, तो रिस्पॉन्स शीट से आप थोड़ा बहुत अंदाजा लगा लो, मार्क्स थोड़े आगे पीछे होते हैं लेकिन आपको अंदाजा आ जाएगा कि आप, आपका रैंक पॉसिबल है 500 के अंदर, तभी आप यहाँ पे ट्राई कर सकते हो। और मेरा एक सजेशन रहेगा, 500 भी नहीं, अगर आप थोड़ा सा और एक्यूरेट जाना चाहते हो तो 300 के अंदर वाले अप्लाई करो, बाकी ट्राई कर सकते हैं 500 अंदर वाले, लेकिन फिर भी आपकी चॉइस है, आपके ऊपर डिपेंड करता है, क्योंकि पीएसयूज की वैकेंसीज कम है जिसकी वजह से कंपटीशन थोड़ा ज्यादा रहेगा जॉब सेक्टर में। ना यहाँ पे बात करते हैं, कम लोग मास्टर्स के लिए जाएंगे, ये भी एक चीज है, ये भी एक फैक्टर को ध्यान में रखना। ना यहाँ पे अगर बात करते हैं तो आप एक से ज्यादा पोस्ट के लिए अप्लाई नहीं कर सकते हो, एक कैंडिडेट एक ही पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकता है, ये इन्होंने पहले से बता दिया है। ना यहाँ पे एप्लीकेशन फीस कौन-कौन किसको पे करनी पड़ेगी, तो ओबीसी से अगर आप बिलोंग करते हो, अनरिजर्व हो, ईडब्ल्यूएस वाले हो तो आपको फीस पे करनी पड़ेगी। बाकी सब एससी एसटी वालों को फीस पे नहीं करनी है। अगर आप एक्स सर्विसमैन हो तो आपको भी फीस पे नहीं करनी है, या फिर आप डिपार्टमेंटल कैंडिडेट हो एनएमडीसी के तो तब भी आपको फीस पे नहीं करनी है। अगर आगे बात करते हैं बाकी चीजें, तो यार काफी चीजें मतलब कॉमन ही है। नाउ मोड ऑफ सिलेक्शन, तो मोड ऑफ सिलेक्शन में जैसा कि गेट 2021 का स्कोर, उसका 70 मार्क्स काउंट किए जाएंगे 100 में से, ग्रुप डिस्कशन का 15 मार्क्स और इंटरव्यू का 15 मार्क्स। अगर आप यहाँ पे मेजॉरिटी देखते हो तो गेट के ऊपर से ही होता है, लेकिन फिर भी group discussion and interview consider किया जाता है। अब यहाँ पे वही बात हो गई कि अगर आपके पास नॉलेज है तो आप बाकी की दो चीजों में तो आराम से क्वालिफाई कर जाओगे, थोड़ा बहुत कम्युनिकेशन स्किल का आपको टेस्ट ऐड करना पड़ेगा, बाकी सारी चीजें तो आपके पास है ही, नॉलेज है तभी आप शॉर्टलिस्ट हुए हो गेट 2021 की वजह से। और ये सारी चीजें इन्होंने रखी हुई है, अगर आप यहाँ पे अप्लाई करना चाहते हो तो कर दो। और हाँ, वन इज टू टेन के रेशियो पे आपको शॉर्टलिस्ट किया जाएगा, वन इज टू टेन, एक वैकेंसी के सामने 10 लोगों को बुलाया जाएगा। सो ये सारी चीजें गेट के मार्क्स के ऊपर डिपेंड करती है। सैलरी की बात करते हैं तो भाई सैलरी बहुत बहुत ज्यादा अच्छी है। आपकी पोस्ट जो रहेगी असिस्टेंट मैनेजर की रहेगी और अभी एक साल के दौरान आपकी जो होगी Executive Trainee की रहेगी, ठीक है। सो fifteen thousand, fifty thousand plus dearness allowance आपको अभी दिया जाएगा। जैसे ही आपका कंप्लीट, आप सिलेक्ट हो जाओगे, कंप्लीट प्लेस हो जाओगे, तो फिर आपके डियरनेस अलाउंस और बाकी चीजें सारी ऐड हो जाएगी। सो वो तो बात की बात है। हाँ, इन शॉर्ट आपका करियर सेट हो जाएगा। सो, अगर आप अप्लाई करना चाहते हो तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी हमारे ब्लॉग की, उस पे से आपको official notification as well as official links भी मिल जाएगी। ध्यान रहे लास्ट डेट जो है ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ मार्च है और यहाँ पे आपको हार्ड कॉपी भेजनी रहेगी। जी हाँ, यहाँ पे आपका ऑनलाइन फॉर्म फिलअप करने के बाद हार्ड कॉपी भेजनी रहेगी जो कि फिफ्थ अप्रैल इसकी लास्ट डेट है। सो, अप्लाई करने की ये प्रोसीजर है कंप्लीटली। अगर कोई डाउट रहता है रिगार्डिंग अप्लाइंग के लिए तो आप पूछ सकते हो, कोशिश करूंगा कि आपको मैं वीडियो के फॉर्म में भी आंसर कर दूं हमारे दूसरे चैनल पर। सिंपल सी प्रोसीजर है, आपको ऑनलाइन अप्लाई करना है, बाद में आपका जो हार्ड कॉपी मतलब वो जो वहां पे सॉफ्ट कॉपी रहेगा उसकी आपको प्रिंट आउट निकालनी है और वो प्रिंट आउट आपको यहाँ पे भेजनी रहेगी with along with copy of GATE 2021 admit card. ये आपको भेजना रहेगा तेलंगाना में, पोस्ट ऑफिस है हुमायूं नगर हैदराबाद तेलंगाना स्टेट, ये एड्रेस दिया हुआ है, ये एक पैराग्राफ आपको डिस्प्ले करता हूँ। सिंपल सी प्रोसेस है और कुछ नहीं है। सो आई होप आपको सारी चीजें समझ में आ गई होगी। अगर समझ में आई है तो मुझे जरूर से बताना क्या आप अप्लाई कर रहे हो, और आगे बहुत सारी वैकेंसीज भी आ रही है तो चैनल पे बने रहना और सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब भी कर लेना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट जॉब अपडेट में, तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।